हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, रक्षा मंत्रालय की परेशानियाँ थमने का नाम नहीं ले रही हैं और दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही हैं। कल आप सभी को पता है, माननीय सुप्रीम कोर्ट ने AFT के जज का जो ट्रांसफ़र है उस पर स्टे लगा दिया था और अब AFT के बाद देखिए मानवाधिकार आयोग एनएचआरसी ने रक्षा मंत्रालय को समन भेजा है। आखिर ये समन क्यों भेजा गया है? disabilitypension केस में रक्षा मंत्रालय सचिव को भेजा गया समन। 16 नवंबर 2023 तक का समय है, नहीं तो 23 नवंबर को होगी पेशी। ये अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर है और आप सभी को बिना स्किप किए एंड तक देखना चाहिए। चलिए शुरुआत करते हैं अपने आज के वीडियो की। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, केस नंबर है one four zero eight oblique nineteen oblique seven oblique two zero double two, national human right commission law division. और देखिए 9 अक्टूबर 2023 यानी कल का ही जो है ये मेल है, to secretary ministry of defence को भेजा गया है। Sir oblique madam, the case in respect of Jagdish Chandra was placed before the commission on 9/10/2023। इस कमीशन के सामने ये केस 9 अक्टूबर 2023 को प्लेस हुआ। Upon pursuing the same the commission directed as follows. तो कमीशन ने जो डायरेक्ट किया है वो आपके सामने है। The complainant in the instant case has alleged that he has not received his disability pension from defence ministry, कि उनको उनकी जो disability pension है defence मिनिस्ट्री से नहीं मिल रही है। It is stated that he was diagnosed with an incurable disease while serving in the army in the Jammu field in 2002। जब वो 2002 में जम्मू फील्ड एरिया में थे तब उनको एक इनक्यूरेबल डिजीज हो गई सर्विस करते हुए, which was mentioned in his discharge book, जो उनकी डिस्चार्ज बुक में भी मेंशन है। But unlike other similarly placed army man he was not given the benefit of advance pension scheme, लेकिन उनको एडवांस पेंशन स्कीम का बेनिफिट नहीं दिया गया। It is further alleged that despite direction of the commission, commission ने देखिए डायरेक्शन भी दिया इन प्रीवियसली रजिस्टर्ड केस जो eight three four nineteen seven two zero double two था on similar issue, the secretary ministry of defence has not taken any action in the matter. इस मैटर पर अभी तक भी रक्षा मंत्रालय सचिव के द्वारा कोई भी अभी तक बात नहीं की गई आगे। The commission observe that despite direction 24 मार्च 2023 में, रिमाइंडर 22/5/2023 में और 27/7/2023 में, यानी देखिए डायरेक्शन दिए गए मार्च 2023 में, मई और जुलाई में रिमाइंडर भी यहाँ पर भेजा गया एमओडी सेक्रेटरी को, लेकिन उन्होंने कोई भी अपनी तरफ से रिप्लाई नहीं दिया।
Has failed to submit the additional report in light of comments of the complainants till date. और आज की डेट यानी 9 अक्टूबर 2023 तक भी सचिव ने कोई भी एडिशनल रिपोर्ट जो है सबमिट नहीं की है, उसमें फेल हुए हैं। तो the commission directs its registry to issue summons to the secretary. तो देखिए इन्होंने जो कमीशन है अपनी रजिस्ट्री को बोला है कि आप सचिव रक्षा मंत्रालय को एक समन जारी कीजिए under the section 13 of protection of human rights act 1993 to appear before the commission on तेईस ग्यारह दो हज़ार तेईस, तेईस नवंबर दो हज़ार तेईस से पहले यहाँ पर उनको बोलिए कि देखिए अपीयर होंगे along with the requisite additional report in the matter, और इस मैटर में एडिशनल रिपोर्ट के साथ में। Should however the requisite reports be received by the commission on or before 16/11/2023, लेकिन अगर वो रिपोर्ट अपनी 16 नवंबर 2023 से पहले इस कमीशन के सामने सबमिट कर देते हैं, रिसीव कर हो जाती है यहाँ पर, तो देखिए जो पर्सनल अपीयरेंस है वो यहाँ पर उनकी माफ़ की जा सकती है। This is for your info and further necessary actions. Your faithfully, यहाँ पर देखते हैं Devendra Kundra ji, assistant registrar law division. यहाँ पर ये जो है उनको जो कंप्लेंट है उनको भी इसकी कॉपी भेजी गई है। तो सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि देखिए कमीशन ने, ह्यूमन राइट कमीशन, मानवाधिकार आयोग ने मार्च 2023 में यहाँ पर एक डायरेक्शन दिया सचिव रक्षा मंत्रालय को। उसके बाद में मई और जुलाई में दो बार रिमाइंडर भेजे, लेकिन कोई भी रिपोर्ट के साथ में सचिव की तरफ से वहां पर कोई भी एडिशनल रिपोर्ट जो है सबमिट नहीं की गई। और इसी चीज़ को देखते हुए under section 13 human right commission जो प्रोटेक्शन है उसके तहत यहाँ पर समन जारी करने के लिए आदेश जारी कर दिए गए हैं। तो ये थी आज की बड़ी खबर। देखिए disability pension केस में यहाँ पर जो समन जारी हुआ है। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई तो वीडियो को जितना ज़्यादा हो सकता है शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।